वाव, वाट अ ब्यूटी मेरी गाड़ी रेड लाइट पर भी नहीं रुखती पर तुझ जैसी लड़की को देखकर पता नहीं क्यों रुख जाती है यही इसकी वीक्नेस है मेरी भी एक वीक्नेस है तुम जैसी खुबसूरत लड़के को देखता हो तो इसे चूम लेने का मन करता है अगर मान गई तो एक, नहीं तो दस लूँगा क्या बोलती है अच्छा जवाब था यह अब तो तेरे लिए दस किस भी कम पड़ेगी तुने तो मेरा दिल खुश कर दिया अब किस देने के लिए तयार हो जाओ इख, चोड़ हो जाओ अरे बाप-बाप, मोटी देखके गिरना चाहिए ना मैं तो मरी जाता जोड़ू लीव मिट पजो देखे देख मेरे भाई, अगर एक लड़की को उसकी मरजी के बेना चुएगा, तो वो नाराज हो जाएगी लेकिन अगर उसके दिल को चुएगा, तो तुझे कभी नहीं भूल पाईगी पीज देना बंद कर, तु जानता नहीं मैं कौन हूँ सेम प्राब्लम, तु भी नहीं जानता की मैं कौन हूँ तुम लोग इस हीरो से निप्टो, मैं इससे देखता हूँ प्राब्लम, ए्मायू दूम्हारी वहाँ है देख यह भारो नहीं हाई एक्ष्जूज मी हेलमेट यह लीजे थैंक्स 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 इस तरह से मत देख नहीं तो तुझे प्यार हो जाएगा यह यह जीत गया यह देख मैं जीत गया मैं पॉल्टिक्स से नहीं बल्कि अपने टैलेंट से जीता हूँ यह टैलेंट बेटे की शाधी करवाने में यूज क्यों नहीं करता तुम्हें गोवा की लड़ी तीने जर में चाहिए मैं शाधिया कराता हूँ मुझे दलाल समझाया क्या फोन रख बे क्या हुआ समय ठीक नहीं चल रहा गया पर जल्ला बोल बोल के दिमाग खराब कर दिया लगता धंदा चीट करना पड़ेगा जज साब आप ये फोटो देखिए डिटल बता नाम पदमिनी एंडिया में पैदा होई अमरीका में पली बड़ी आस्ट्रेलिया में अरंग नाटम किया न्यूयर्क में कुचुपडी टोक्यों में कथकली ब्राजिल में भरतनाटम औ पूरा समय स्टिट पर ही बताती ये शादी के लिए फोटो जेखिए अभी आपने का मतलब यह नहीं था कि उपहने कि पण कपड़े भी ना हो चलो फोटो अंदर रखो निस फोटो बनज़्ए डालिए मिडल क्लास फैमली की है भाई आई एस आफिसर की बेहन है हां तीन कारे हैं बंजारा हिल्स में बहुत बड़ा बंगला शमशाद बाग में अंगुरों का बाग है और जुबली हिल्स में कब से कलेक्टर है दस साल से सैलरी कितनी होगी 25,000 होगी एक साल की इंकम 3,000,000 दस साल में कितना 30,000,000 इंकटेक्स बचा कितना 27,000,000 रुपे दस साल में उसके खर्चे 10,000,000 और पकड़ बचा 10,000,000 तीन कारें एक बंगले की कीमत होगी तीन क्रोड और गाडन की 25 लाग, एक्सेक्टरा, एक्सेक्टरा, अब बताई सब कैसे, वो कलेक्टर नहीं है, करिप्टेड है, ये पद्म भूशन जैज, ऐसी फैमली के साथ रिष्टा नहीं करेगा, अरे सार, उसके पास पैशे हो या नो, उससे आपको क्या लेना देना, ये क्या है, कोरा कागज, ये क्या है, काला धबबा, एक सफेद कागज पर क्लियर दिखाए दे रहा है, इसी तरह लोग उनसे रिष्टा जोडने के बाद हमें भी गलत समझेंगे, मेरी बहु ऐसी होनी चाहिए, जिस पे मुझे गर्व हो, उसकी योज़े से हमारा नाम खर अब मैं ऐसा परिवार्ड ढूँगा, जिसमें कोई दाग ना हो, चलता हूँ, दया, सर, ये लो, तुमारा सर्विस चार्ज, ये क्या चेक, मैं अपना सारा ट्रांजेक्शन चेक सही करता हूँ, थैंक्यू सर, थैंक्यू, स्टेट बैंक आफ इंडिया, नाकवडा ब्रां हाँ मार आ रहा हूँ, ओमशी है, और इसे बुलाए किसने, ग्रेट स्केप, क्यो बेटा, जो बुला था ले आया ना, लेलल सुप, टूथपेस्ट, ये क्या है रे, तुम्हें कलोच अब कहा था, कोल्गेट के वले आया, ये क्या है रे, तुम्हें क्लोस अब कहा था, और यह लीजे डाड़ी के लिए ड्राइफूट आप हस क्यों रहे हैं आपने तो मुझे लाने को कहा था ना मा ते मैं तो हस क्यों रहे हो भाया ने कोई जोक मारा क्या वम्शी अगर तु इसकी जोड़ी लाता तो काम आता ना एक से मैं क्या करूंगी मैं क्या ला है किसका है ये हाँ ये उस लड़की का हुगा मा किस लड़की का अरे मैंने उसे उठाया था तो अगर आपने उसे उठाया तो आगे की जिगा पिछे कैसे पहुचा भाया अच्छा तू अपना मुझ बंद रखेगी मा एक लड़की को लड़के रस्ते में छेड रहे थे तो बस मैंने उसे बचाया मा इसे चुमके की तरह लटका लो तो चुप कर इसको तो पता नी कब अकल आएगी मैं सच कह रहा हूं मा यकीन करो मेरा अब बस भी कर तेरे डाड़ी को इसके बारे में पता चलेगा ना तो वो हम सब को पागल कर देंगे यह ले अगर वो लड़की दुबारा मिले तो उसे वापस कर देना कर दे लो क्या हुआ नंदनी को छोड़ो ना जान जान तभी मारी इतनी आगे बढ़ गई अभी अभी सॉंग खतम किया था और तुम लोग आगे डिस्टब करने अच्छा हेलमेट वाले ने जादू कर दिया तो हम लोग डिस्टब लगने लगे अच्छा ये बता वो है कौन नहीं मालूम नहीं मालूम ज घृण हूं और फिर भी बचाया ना उसने मुझे अगर मैं उसका प्यार बनी तो मुझे कितना प्यार करेगा है ना जरा सोचो तो बदोर की बात करने लगिया एई ओश्टबिय कखते हैं। के लिए इतना टेंशन क्यों ले रही है। वो सरफ इरिंग् के लिए वो मेरे माँ की निशानी थी। अगर वो मुझे नहीं मिली। तो मेरे सारे घरवाले परिशान हो जाएंगे। तो बड़ी मोडर्र बनती है न। इतने सेंसितीव है। सेंटिमेंट का और जब लड़ाई हो रही थी शार्व वहीं गिर गई हो मुझे लगता है यहां डूनने से कोई पायदा नहीं किसी लखी फेलों को मिल गई होगी चला तरबुछ खाते हैं मुझे पता है तुम एरिंग ढून रहे हो न यह हैं तो जिंटा चिंटा जिंटा जिंटा नहीं किया कहा तू अंधा था ना मुझे 100 रुकेर दो सब कुछ बताऊंगा मैं सल नहीं हूं इसके लिए 100 रुके लिए क्योंaking इस से ज़ादा जानना है ज़्या ठीक मॉर्निंग 9 to 11 इवनिंग 4 to 6 चिलरवालों के लिए अंधा हूं इससे अच्छा बिजनेस इंडिया में दूसरा नहीं है और खाली समय में रियल स्टेट का भी काम कर लेता हूं दुनिया में रियल स्टेट से अच्छा कोई बिजनेस है नहीं मेरे पास 25 एकर जमीन है तुम्हें चाहिए क्या अरे मेरे यह रिंग के बारे में बता हूं मैं बता सकता हूं सारे लोग थे कैसे बता देता मैं अंधा नहीं यह पता चल जाता तो मार मार के मेरे को लंगरा बना देते और तब असलियत में मेरे को भीग मांगनी पड़ती रियल स्टेट भी बंद करना पड़ता हम उससे ढूंड़ेंगे कैसे मैंने उस दिन मोबाइल से फोटो निकाल हमारा क्या फाइदा जो भी उसे ढूंड़ेगा मैं उसे एक सप्राइज गिफ्ट दोंगी इस लड़के को कई देखा है आपके इसने आपका पर्स चुराया है क्या नहीं दिल चुराया है मैं तेरा बोज नहीं उठा सकता मोटी मेरे अपर जोतर जा अरे जोतर क्या देख रही है उतर जा इतना खाएगी तो तुभी फट जाएगी अई ये वो देख हलो तेरा हेलमेट वाला हिरो मिल गया कहां बैगम पेट में कॉफी डे के पास उस पे नज़र रखे रहना मैं अभी आती हूँ लेट्स को चल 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 कहां गया वो कहां है वो पता नहीं कहां चला गया तुमने मुझसे जूट बोला और इतनी दूर से मुझे बुला लिया पूरा मूट खराब कर दी ज्या बजी तक में रम्या के पार्टी में पॉश्चना था और यह पांच बज गये अरे रे रे हम घर कब जाएंगे कब फ्रेश होंगे और पार्टी में जाएंगे और आइस्क्रीम तो भूली गई कर्रेक्ट अरे वहां द डिजाइन खराब हो जाएगा तुम बहुत यह स्मूधली टाइटू बनाते होंगे इस्टन यह क्या इतनी जल्दी हो गया ओके बाई बाई यह चलना उस डिजाइनर के बहुत डिमांड है तुम लोग जाओ कर दो निप्रेश परसाए ट्ल डड़के मेरा तन मुझे लल्चाहे यह तन पन्ती डा ही तन मीजो जी जाहे अलो, excuse me, stop the chemistry नदगता है लडकी पढ़ा लडकी पढ़के जाएँ अल्स टन कलान निश का है मेडम आप चाहँ पसंद करेंगी बिर्या नहीं मिलेगी क्या फेशियल कर बेड़ मैडम स्पेशिल फेशियल के साथ सिविंग क्रीम फ्री है मेडम सदा स्मार्ट मत बन तच्च चब आजाऊंगी समझ गया चल जल दिकर हो यस मेडम हैस्टायल मेरे बॉस करते हैं वो क्यों इस चेरे पर कौन से इस्टाल जचे की यह मेरे बॉस टैक करते हैं, वो लंदन से ट्रेंड है, मैं उनको बेचता हूँ या, कहिए हलो मैं सुबह से तुम्हें और सिर्फ तुम्हें दिवानों की तरह ढूंड रही हूँ, तुम्हें पता है? पर किसलिए है? मेरी यरिंग के लिए तुम्हारी यरिंग मेरे पास ही है, इन फैक्ट इसे लोटाने के लिए मैं तुम्हें ही ढूंड रहा था नो, अब बिल्कुल सही जगा पर है मुझे बहुत दुख हो रहा था कि मैंने मा के निशानी खो दी लेकिन मा भी यही चाहती है अरे, कोई इसे समझाओ शी लव्स यू अरे यार, बम नहीं फटा, टायर है यहां, टायर भी फटता है, तुम की तरह फटता है चल उतर, टायर बदलना है मुझे बदलना नहीं आता यार इसको भी यही फटना था क्या यह टायर भी तेरे बाप की उमर का है इससे भी पुराने मेरे अंकल है, मेरे उपर कभी भी फट सकते है इज़त से मुझे वापस चले जाना चाहिए इस टायर के साथ अगर यह जीप भी फट जाती ना तो भी हम वहाँ जाते सिर्फ एक इरिंग के लिए तू इतने दूर आया है नहीं यार, लव स्टोरी तो आगे है वो क्या है? ए उदर देख क्या भाईया, फिर से रेट सिगनल तुम्हारी इतनी हिम्मत मैंने कहा ना मैं तुमसे प्यार करती हूँ यह स्टेपनी कौन है? आपको कहा था, फिर भी आपने मुझे इन से नहीं मिलवाया आखिर आज मैंने इने तेखी लिया आप किने बुद्धु हैं भाईया इतनी खुबसूरत लड़की आपसे प्यार करती हूँ और आप इसे ना बोल रहे हैं? कैसा है आप? भाई, आप इने बिल्कुल मत छोड़ना इनके प्लस माइनस क्या है मैं सब आपको बताऊंगी अपना इमेल आइडी दे दो वाउ, आपने अपना इमेल आइडी पे भाईया के नाम पे रख लिया न? मैंने हर चीज में वमसी जोड़ दिया है चलना भाबी, बैटके बात करते हैं फिर कभी चलूँगी, आज मेरा लास्ट एक्जाम है, बहुत लेट हो गया कल मिल सकते हैं? ओके, आल दा बैस भाबी थैंक यू बाई वमसी बाई भाबी, बाई बाई चुपना, अब बैठेगी? हमारे एक्जाम्स कदम हो गए, अब हम अज़ाद है लगता है भाईया आए है भाईया? भाईया? भाईया नहीं आए बेटा ये उनका दास भद्रा आया है अच्छा भाईया क्यों नहीं आए? ये फसल कटने का समय है तो भाईय का वहां रहना बहुत ज़रूरी है और कुछ समय बाद चुनाव होने वाले है ना उस पर भी ध्यान देना ज़रूरी है इसलिए मुझे भेज दिया ये वोटो किसका है? जान अबराहम, बॉलिवर तो बहुत बड़ा हीरो है तो सर्फ अपने घर का हमारे लिए सिर्फ एकी हीरो है और वो है भाई तुमें ऐसे पोस्ट कमरे में नहीं लगाने चाहिए भाई को ये सब पसंद नहीं और भाई को जो पसंद है ना वही करो तो ये फल अपने दोस्तों में बाट दो चाचा जी अभी इस अगनी परिक्षा है उसकी बात ही चलेंगे हम लोग ये क्या होता बेट यसे आपका ईलेक्षन होता है वैसे यहां सिलेक्षन पेपर होता है यहां का महौल अभी बहुत गरम है तो ठीक है बली को बुला लेते हैं बली को? क्यों? जो तुम्हारे खिलाफ होगा वो गया चाचा जी हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे आप जाईए मैं भाईया से फोन पे बात कर लूँगी ठीक है अबे जिन्दगी में तो कुछ करने पाया इस सीडी के सारे टॉप पे तो पहुंच जा इंजॉए कर मोटे जिसे बाट करना चान है तो पर आपड़ा टेड़ेगा अच्छी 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 किसी कामका नहीं है एक क्या हुआ रात को तुमने कहाता ना बल्प चेंज कर देना ये सीडी पे छड़ रहा है इसकी फट गई लीक कर रहा है साला मोटे चल नीचे उतर जान बच्छी यह लो तुम जा अब देख कैसे टॉप पर पोच्छते है अब देख लूआ कौन कर रहा है हाई ओमाइग तु यहां मैं गौड नहीं हूँ मैं नंदिनी हूँ तु यहां क्यों आई एक टूबलाइट दूसरे टूबलाइट को कैसे फिक्स कर रही है यह देखने आई हूँ ए तुन अब मुझसे प्यार करते हूं ना तुझे यहां सब के सामने शर्म हमारी शादी परंपरा के हिसाब से होगी पर सुहाग रात तो पासनली होगी एक पागल सब लोग हमें देख रहे हैं चल नीचे उता है लेकिन सुन नहीं सकते ना हो गया रहा है यहां पर तुझे दिखाई नहीं देता सूसाइट सूसाइड मुझे इस अपने की ब्रेकिं बेगमपुरा में एक यंग कापल सूसाइड करने की कोशिश कर रहा है इसके बारे में हम और जानकारी प्राप्त करते हैं अपने संबादाता से बाप जी वहां की सिचुएशन क्या है यहां की सिचुएशन कुछ समझ में नहीं आ रही है संधिया तुम यह नहीं पता तो यहां तक पहुची हूँ बताओ तुम असे प्यार करते हो कि नहीं मेरे फादर एक टिपिकल कारक्टर है क्या मतलब वो यह रिष्टा कभी मनजूर नहीं करेंगे चुप-चुप साइड हो जाओ अगर मेरी बात नहीं मानी तो चुप-चुप साइड हो जाओंगी और सूस नमस्ते आंटी, सौरी हमारे पास साबुन डिटरजन सब कुछ है, हमें कुछ नहीं चाहिए, मैं उस टाइप की लड़की नहीं हूँ, तो किस टाइप क्यों? यह वमसी का घर है ना? हाँ, और मैं वमसी की ममी हूँ, वमसी की मा इतनी यंग कैसे हो सकती है? मुझे आपका सासुमा, अरे बताओ तो तुम हो कौन, आश्रवाद दे दीजे ना सासुमा, यह मिठाई भी खा लीजी, मिठाई? नहीं खा सकती मुझे शुगर है, मैं जो बताने वाली हूँ, वो सुनकर आपसा शुगर लेवर डाउन हो जाएगा, अच्छा बताओ क्या बोलना चाहती अब मैं, मैं आपके बेटे वमशी से प्यार करती हो, वमशी से प्यार करती हो? सुनिये जी, क्या हुआ? मुझे आश्रवाद दीजे ससुर जी, देखो मेडम, मेरे पैर पढ़ने से कोई फायदा नहीं है, मैं एरपोर्ट के पास वाली जगह नहीं खरीदूँगा, इसे प ब्लेस यू, ये किसलिए है? ये कहती है कि वमशी से प्यार करती है, वमशी से? हलो, मैं मजब नहीं कर रही हूँ, आप अपने बेटे से पूछ लीजे हाँ, हाँ, हे वमशी, ये है मेरे बेटा, मैं सलमान खान नहीं रितिक रोशन हूँ, वाई आरी कॉलिंग मी? तुम इ प्लीज टर्न लेफ्ट, एन अगें राइट, आई डून नो, ये तुम्हारी कर्ल फ्रेंट है, गर्ल फ्रेंट, यू मेन वेशाली, तुम वेशाली हो, अगर समर हॉलिडीज में आती है, तो मिलके आईस क्रीम खाते है, बहुत मज़ा आता, अभी इसको रोटिशन से और क्यूट स्माइल भी है, मेरा इमेल आईडी भी है, क्रिश at the red yahoo.com, भाई, मेरे टच में रहना, अच्छा तो उसे गलत पते भी विज्जिया, अब लगता है उस पागल से फीशा छूट जाएगा, चाहल सी नहीं है, क्या हुआ तेरी हवा क्यों निकल गई, बस हो गया मुझे बेवकूफ बनाकर तुम यहाँ पर पाटी कर रहे हो, इसका बिल 200 से जादा नहीं आएगा, ये वैल्यू है मेरे प्यार की वमशी, सी बात यह है कि हाँ बताना क्या बात है, बेवली, बहुत आपको बेवल रही है, हलो एवरिबाडी, ये मुझे से प्यार करता है, और आप ये मुझे धोका दे रहा है, ये देखिए, उसका सबूत, इसके डाड़ी बहुत स्ट्रिक्ट है, वो जहां कहेंगे ये वहीं पर शादी करेगा, बना शादी बिलकुल नहीं करेगा, प्लीज जरा मेरी बात सुनो, क्यों रहे, क्या कमी मेरे में, क्या मेरा फिगर खराब है, मैरी एजुकेशन भी अच्छी है, और केची है, बताओ, अभी के अभी डिसाइड करो, नहीं तो, इस लाइफ का चैप्टर क्लोज, इससे तु या तो मैं कटूँगी, या फिर वो केच, ये क्या मजाक है, ये मजाक नहीं है, मैं सच में अपनी जान ले लूँगी, बोलो, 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 ए, लुको, चाकू या प्यार, ओके, कल मंदिर आ जाना, मैं अपना डिसिजन वही बताओंगा, अभी, लगता ये बहु ये क्या कर रहे हो फोटो ले रहा हूँ फोटो लेने से पहले क्याप नेकालो तुम्हारे सर का क्याप नहीं क्यामरा का क्याप अच्छा वो बता दी और अगर हो सके तो जिब भी बन कर लो वमसी मैं बहुत लग्की हूँ भागवान मेरी हमेशा सुनते हैं मैं जो भी चाहती हूं मुझे मिल जाता है चलो अब तुम्हें सर्प्राइस देता हूं ये क्या है तुम्हें नहीं पता मेरी ख्याल से इसे मंगल सुत्र कहते हैं याँज हम दोनों शादी कर रहे हैं इतना शक्यो रही हूं ओ इतनी सिंपल शादी हो री है इसलिए डांट वरी मैंने सारा इंतिजाम किया है। जय माला तो रेडी है। ताज में पाटी है। ताज में फर्सनाइट के लिए रूम भी भुख है। रेडी में इन मंत्र भी तेया है। शादी अभी? येस। 100% यूथ सिर्फ प्यार करते हैं। पर सिर्फ 10% ही प्यार में पढ़कर शादी करते हैं। हम उनी 10% में से हैं। मुझे पता था तुम मना करोगी। तुम जैसी लड़कियों के लिए प्यार टाइम पास है। डेली का एंटर्टेन्मेंट है। दोस्तों के बीच अपने बॉइफ्रेंड को ले जाना टेटिस सिंबल है। वो एक ड्राइवर की तरह तुम्हें मूवीज लेके जाएगा और पब्स लेके जाएगा सिम काट के लिए रिचार्ज करने वाला तुम्हारा एटियम है वो। एक जोकर की तरह तुम्हारी हर बात पे हंसे और हर जगा तुम्हारा पीछा करे। इसे प्यार नहीं कहते नंदनी यूथ में ये फैशन है। इसे प्यार समझना पागलपन है। बहुत हो गया। तुम जैसा सोचते हो प्यार मेरे लिए फैशन नहीं है और ना ही टाइ्म पास है। जो प्यार शुरू हो और जाके शादी पे खतम हो वो प्यार नहीं है सच्चा प्यार वो है जिसमें बड़ों का आशिरवार शामिल हो मेरे लिए साथ जन्मों के साथ को प्यार कहते हैं सच्चा प्यार क्या है यह हमें पता भी नहीं होता तब भी हमसे अंकंडिशनल प्यार क एन लिया तो मेरे परिवार के लोग सर उठाकर जी नहीं पाएंगे मेरे माबाप नहीं है इसलिए मेरे भाई ने मुझे राज कुमारी की तरह बड़ा किया तुम मेरे दिल में हो वम्शी लेकिन मेरे भाईया ही मेरे लिए सब कुछ है मुझे बचपन में जो कुछ भी चाहिए होता था भाईया लाके देते थे मुझे उन्होंने वो भी दिया जो मुझे नहीं चाहिए था बदले में मैंने आज तक उन्हें कुछ भी नहीं दिया दादी मा मुझे हमेशा कहती है कि वो मरने से पहले मेरी शादी देखना चाती है और यही उनकी आखरे इच्छा भी है जैसे सब की होती है ऐसा क्यों कहते है तुम्हें पता है वमशी शादी सिर्फ मंगल सूत पहनाना नहीं है बलके जिन्देगी का महत्वपूर्ण आउसर है हमारे सर पर शादी का मंडब हो या ना हो लेकिन परिवार वालों का आशिरवात होना बहुत जरूरी है अगर हम अकेले भाग गए तो कोई कॉम्पेटिशन नहीं जीत लेंगे पबलिक के सामने स्टेडियम में भागेंगे वही होगा असली कॉम्पेटिशन अगर हम बड़ों के आशिरवात के साथ शादी करें तो तब ही प्यार की जीत होगी अगर अब भी तुम मुझ पर भरोसा नहीं करते तो मैं सब तुम पे छोड़ती हूँ ये लो अगर दुनिया की सभी लड़किया तुम्हारे जैसे सोचने लगी तो उनके माबाप हमेशा खुश रहेंगे और मेरी ये ही मनो कामना है कि हर लड़की तुम्हारे जैसे ही सोचे भगवान तुम्हें हमेशा खुश रखे आर्थी ले लो बेटा कल्यान हो I'm sorry नंदरी मैंने तुम्हें यहां इसलिए बुलाया क्योंकि मैं तुमसे पीछा छुडाना चाहता था तुमने मुझे समझाया कि प्यार कोई खेल नहीं वो तो हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है मुझे तुम्हारी बाते और तुम्हारा मन इसका मतलब तुम्हारा प्यार सेंटीमेंट के चकर में फस्कर रहे गया दोनों परिवार नहीं मान रहे होंगे सही बोल रहा है यार इसलिए तो सपोर्ट के लिए तुझे साथ लाया हूँ तू चिंता मत करे यार मैं उसके भाई को मना लूँगा यह देख मैं लास एंजल्स का रेटा नाजमी हूँ यह तो सिर्फ एक छोटा सा गाउं है तेरे प्यार को जरूर सफल बनाऊंगा ज़रा गाड़ी रूख हलो एक्स्क्यूज मी तुझे इंग्लिश नहीं आती होगी इधर रूख भूपती का गर किदर है क्यों बै ऐसे गुर रहा है भूपती का घर का है बता चाकू नहीं है यह बदे तु बच गया अगर दोबारा भूपती के साथ भाईया नहीं लगाए ना तो तेरी तो भूपती बोलत क्या दिमाग गुम गया ना मेरा दिमाग कभी गुम नहीं सकता अरे तु मेरी चिंता जरा भी मत कर लास अंजलेस में मेरी इतनी इज़त है यह गाउवालों की क्या होका थे यार हलो ए भाई भूपती बहिया का घर कहा है बताएंगे लगता है और प्यार से बोलना पड़ेगा बूपती बहिया का अगर कहें बताएंगे बहिया चीर देप तोके क्या हो भे अब तो घूंग गया अब मेरी समझ में आ गया क्या गया भूपती का सिर्फ दबदबा ही नहीं है दूश्मन भी बहुत है उसके बूपती का नाम लेते हैं मुझे लेफ्ट राइट दोनों थाइगा । देवी मा मेरी बेहन के मित्रा रहें बस इतना करना कि उनके जाने तक यहां कोई लड़ाई ना हो भद्रा भाई छोटी के दोस्त अभी तक नहीं आए बाली स्टेशन नेने गया भाई दो घंटे हो गए कुछ भी गलत हुआ ना तो कोई नहीं बचेगा गुस्ता मत किजिए गुस्ता से टेंशन बढ़ती है टेंशन से सुगर बढ़ता है सुगर से बिप्याई होता है और उसे करना हार्ट है का सकता है अगर ऐसा हुआ तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा जोकि मैं किड़नी स्पेशलिस्ट हूँ यह बात सच है क्यों तुझे भरोसा नहीं ऐसी बात नहीं है डॉक्टर डॉक्टर वैदिनात रेड़ी वैदि सिर्फ नाम का आता जाता कुछ नहीं हमारे भाई को आज तक चाकूप हम नहीं डरा सके और तू इन्हें बिमारियों से डरा रहा है है देखो हम सभी लोगों की जिम्यदारी बनती है कि हम इनकी भलाई के लिए हरदम सोचें नहीं तो सोले गाउं के गाउं वाले जो इनकी भगवान की तरह पूजा करते हैं वो हमें मार डालेंगे अगर उन्होंने माफ कर दिया तो जान से ज्यादा प्यार करने वाली इनकी छोटी बेहन वो हमें नहीं छोड़ेगे आई लगता है वो लोग आ गई सुनो बेहना तुमारी दोस्त आ गई देखो तुम लोग मेरी बेहन नंदिनी के दोस्त कितने सब भे हैं आखिर वो मेरी बेहन है आव अंदिनी के फ्रेंड्स हैं हम इने आपका घर दिखाने लेके आया थे मालिक हम इसी काउगे हैं हम रामशे की बेटिया हैं चलते हैं मालिक संभाल के जाना धन्यवाद जी ये लोग ड्राइवर है न मुझे लगा ये लड़की अनन्नी की दोस्त होंगी सिटी में दोस्तों लड़के भी हो सकते हैं और लड़किया भी हो सकते हैं हाँ भाईया शहर में लड़के भी दोस्त होते हैं आओ न वम्शी वम्शी ये भाईया हेलो भाईसा भूपती राए दिखने में तो तू पूरा मामू लगता है और अपने आपको पांडू बुलाता है तुम्हें पता नहीं मैं कितना त्यड़ा आदमी हूँ मुझे पता है वंशी मेरी भावी मेरी दादी मा मेरे फैमिली डॉक्टर बदर अंकल भाईया की राइट हैंड गंदिनी तुम सब क आप दुनों क्या क्लासमेट हैं हाँ नो आप सेवें यर सीनियर हाँ दिख रहा है तेरे चेहरे की जूरियां अच्छा तुम और नंदिनी क्लासमेट्स हो नहीं हैसा रही है एक्चली हम फ्रेंड्स हैं शेयर में क्या करते हो मेरा बहुत ही फेमस हैर स्टालिस्ट है सिटी में इसका बड़ा सा विटी पार्लर है मतलब मतलब ये ना बाल काड़ता है इससे क्या हो गया ये सब मुझे रहा है लगता है मुझे भी हसना पड़े तो तुम लाई हो ऐसा मत बोलिये जी इसद कि लिए इसका परिवार साथ पीडियों से हमारे परिवार पर निरबर है हमें नई हजामत की कोई जरूरत नहीं मुझे घुमाफिरा के बात करने के आदत नहीं है सीधे मुद्धे पे आता हूँ यही, यही मुझे भी पसंद है मैं आपकी वहन से बहुत प्यार करता हूँ मेरी बहन को कौन प्यार नहीं करता मैं प्यार करता हूँ मेरी बीवी प्यार करती है मेरी दादी, डॉक्टर, भद्रा, हवा, पानी, धर्ती सारे गाउंवाले प्यार करते हैं लेकिन तुम्हारे मुझे यही बात सुनके मुझे अच्छा नहीं लगा वो जो भी हमारा दामाद बनेगा उसे यहां आकर हम सब का भरोसा जीतना होगा और एक बात और अन्याय के खिलाफ लड़ने का मौका मिले तो मैदान से कभी भी पीट दिखा कर नहीं भागे वो इस लायक होना चाहिए कि मेरी जगा ले सके ये भी ज़रूरी है कि वो मेरे लोगों को अपना ही समझे मुझे ऐसा दामाद चाहिए तुम्हारे जैसा नहीं समझ गए ना गाओं में घुछते ही समझ गया था क्या समझ गए थे हमें जॉगिंग के लिए जाना चाहिए मतलब जॉगिंग मतलब शहर में लोगों के पास काम काम है तो वो सब लोग बहुत दूर तक दोड़ते हैं कोई उनका पीछा नहीं करता तब भी क्या हुआ आप लोग इतना ज़्यादा हस रहे वंशी ने कोई जोक किया क्या हम हसना रोक ही नहीं पा रहे मजा किया है मुझे पहले से पता था आपको वंशी पसंद आएगा तुम जा कर खाना लगाओ बहन ठीक है भाईया खाना खाके रात की ट्रेन से निकल जाना पद्रा इनके टिकेट का इंतजाम करो टिकेट क्यों? इने रास्ते के लिए कुछ पैसे भी दे देना चोटी ने कहा था तुम एक हफ्ते के लिए यहां रुकने वाले हो जी हाँ उसकी जबान का मतलब समझ लो कि मेरी ही जबान है भद्रा यह हमारे महमान है आउट हाउस में ठहरा दो इने इने गाव में रहने की बहुत खुजली है तू जी गरवाला है तूने भाई के सामने दिलेरी से कह दिया कि तूनकी बहन से प्यार करता है अच्छा लगा मुझे यहां हर कोई लीड हीरो की तरह डायलोग क्यों मारते रहता है इस चाकू का और मेरा बहुत गहरा रिष्टा है अब ऐसा कौन सा रिष्टा है ब्रा तू इस चाकू के बारे में कुछ जानता है क्या आप सिर्फ इस चाकू के बारे में जानते हैं मैं तो बहुत सारे चाकू के बारे में जानता हूँ ब्रा पहरी टाइप का चाकू कट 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 दूसरी टाइप का चाकू काट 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 काट…rov करते क्या हो ये बहुत सस्पेंस है ये मत्पूश न ब्रण ब्रा का मतलब क्या होता है ये ब्रादर आपने भी मुझे क्या बुलाए थे इसे ब्रा आसरी हूँ बहुत थक गए हो गे न ब्रा क्या हो आ है लिद सेशयन गया था söyle ये लगता इसने सब कुछ देख लिया, लड़किया नहीं आई भाई, वो लड़कियों की जगा लड़किया है बली, बली, अब ये कैसा नाम है, जैसे गाओं में बक्रियों की बली दी जाती है, वैसे ही हमारा बली है, ये भाई के लिए जान दे सकता है, और जान ले भी सकता है अगर भाई ने कहा तो तुम्हें मार सकता हूँ और इसे कहा तो इसे भी मार सकता हूँ तू एक काम कर वे तू अपने आपको मार ले सब सही हो जाएगा बली मली का शरावत और माधूरी दिख्षी जैसी होगी सोचा था लेकिन ये तो बली निकली पूरे इंडिया में तुझे प्यार करने के लिए यही लड़की मिली थी क्या इसमें ऐसी क्या कास बात है अबे सुन अपनी सलामती चाद है तो उसके खिलाफ बोलना बंद कर पिर अपने भाई से ऐसा क्यों नहीं कहा भाईया भाईया मैं इनसे प्यार करती हूँ ऐसा कह सकती थी न अरे कोई लड़की अपने घर वालों को कहेगी कि वो किसी से प्यार करती है मैंने इसे घर पर बलाया है मैं इससे शादी करना चाहती क्यों ने बोल सकती करना कोड़ी बैग अंदर रखना मतलब अलमारी के अंदर रखना क्या रे क्या मतलब चेहरे से बेवकूफ लगती हूं हम लोगों में कल्चर नहीं है अगर ये बात मेरे भाई ने सुन ली ना तो तुम्हारा सर तुम्हारे हाथ में होगा ये सब तो ठीक है पर तुम इस गेट अप में कैसे यहां ऐसे ही रहना पड़ता है अच्छा ये बताओ मेरे भाईया कैसे लगे तुम्हें ओ नो मैंने तो सोचा ही नहीं था सोचा था कोई किसार मिसान होंगी आराम से सबको संभाल लूँगा पर तुमने बताया नहीं कि इत साफ करवाते पता नहीं क्या क्या करवाते लेकिन क्या वो सिर्फ दोस्त है उसने कहा दोस्त हैं यहां साथ दिन रुकने वाले हैं बस अब यह ख्याल रखना कि उसके दोस्तों को यहां तकलीफ नहीं क्या नंदिनी को वो लड़का नंदिनी को क्या चाहिए तुम्हें मु पहुंच गया होते तेरे प्यार में मुसीबत में डाल दिया इस गाओं में नो डायलोग नो सेंटिमेंट सिर्फ लोगों को कैसे मारा जाता है यही सब जानते हैं यार है भगवान हमें देखकर इस गाओं की लोग भी जोगी करने के लिए आ गए सब लोग सांड की तरह जो कुछ भी निकालो निकाल बें ए ए जा कर रहें क्यों रहें अमेरिका के माइक टाइसन को जानता है क्या वो बॉक्सिंग चैंपियान नहीं हुरे तुम लोग कितने लोगों को देख ता हूं पर अब में मारने वाला हूं बचना है तो भाग लो वन तो हो चल भाग रहे कर दो मुझे बत पारो यह जल्दी दे इसके पास जाको है तुमार डालेगा यह तेरे हाथ में क्या है वो भी दे यह मैं नहीं दूंगा यहां के नहीं यह जल्दी दे अरे मेरे पर्स में कुछ नहीं है उस रिंग की किमत एक करोर रुपए है है अरे मुझे मिल गए यह तर दे आ है मैं इस नहीं जाओ अले फ़पर एखण छ। यह जो जाओ लोगोगो दो या अखे। ड्लिक में अव्य ना तोचे जी हो गया तुझे सिट्टा पठे था ना रहे हैं आजल वागे हैं पठले रूख आजा, आजा ये लो कहा से आग Хण अरे मार दूँगा मैं तुम लोगोंको समझ नहीं पा रहा हूं अरे इतने सालों में आप मुझे नहीं समझ भाए तो फिर ये तो नए लोग हैं इन्हें क्या समझोगे तू चुप हो जा नहीं तो तेरी चमड़ी उदेड के रख दूँगा इस वेंकर ट्रेड़ी को कोई जंडू ब्योकूफ नहीं बना सकता समझा अच्छा कल तुम दोनो बूपती के घर में आया थे मुझे असा लगा भूपती ने तुम दोनों को मुझे मारने के यहाँ पर बुलाया है और इसलिए मैंने अपने आदमियों को तुम दोनों को मारने के लिए बेश दिया जीजा ये लोग मान आप बम से भी खतरनाक हैं यही काड़ देते हैं अबे चुपकर अगर तुसे ज्यादा ही गर्मी चड़ी है अपने फीचे भकरिया बन दिये हैं उन्हें जाके मार अब इन्हें देख कितने प्यारे बच्चे अब बहुपती के आदमियों को तुम दोनों ने इतने बेरे में से क्यों मारा तुम लोग इतना चौक क्यों रहे हैं वो उसी के आदमी थे तुम्हें पता नहीं थे क्या ठीक है बताओ तुम लोग कौन हो और यहां क्यों आए यूनो संथिंग रेड़ी यह क्या बक रहा है बे लुपती के लोगों ने तुम दोनों पगलों पर हमला क्यों किया अच्छा यह कंप्यूटर पर काम करता होगा इस टाइल मतलब नहुआ जी जाजी पर्टो तु मेरी ब्रादरी का है बार बार ये तो ना ही निकला अरे भाई तुम सिर्फ कटिंग में ही मांस्टर हो या पार्ट आम और्केस्ट्रा में भी कुछ काम कर लेते हो और्केस्ट्रा में? अरे वो शादी भी आमें बजाते हैं ना धिंके टेका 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 धिंक मैं वो सब नहीं करता है इसका मतलब तुम संगीत के बारे में कुछ भी नहीं चानते मैं करूँगा सरस्वती इधर आ देखो यह हमारे मेहमान है इन लोगों को खाना वाना किलाओ आपको बतानी की जरूरत नहीं इनको देख लिया दभी मैंने सब तयार कर लिया कोई बात नहीं और तो को इतना तेज नहीं होना चाहिए जा लेकर जाओ इनको अंदर बेटी है इतनी शर्मानी की कोई बात नहीं है चलो अंदर जाओ इन अंदर लेकर जाओ यह लोग हमारे लिए चाकू का काम करेंगे जैसे पानी के बकेट में बम रखाओ और वो पूट नहीं सकता जब जरूरत होगी इनका इस्तमाल करेंगे मैं सब समझ गया अगर हमारी पार्टी क किसी आदमी ने भूपती की बेहन से शादी कर ली तो भूपती डूप मरेगा है तुम लोगों ने उससे मार खाई और फिर उन लोगों को वेंकर रड़ी के बाले कर दिया चल बाली बद्रा ये बताओ कहां जा रहे हो तुम भाई हमने इनसे कहा था कि वंशी और पांडू रेड़ी के हवाले कैसे कर सकते हैं अगर उसे पता चल गया वो हमारी लोग है वो उन्हें छोड़े का नहीं जाओ उने लेकर आओ अगर उन दोनों को कुछ भी हुआ तो बुद मॉर्णिंग क्या हुआ सब लोग इतने शॉक्त क्यों है हम घर भी गये थे हम गेस्टाउस भी गये थे हमने तुम्हारे आदमियों को बहुत धोया क्योंकि हम किसी से डरते नहीं है न जबान संभाल के वरना यहीं सब कि समाधी बन जाएगी और हमने सुनाय कि रेड़ी के आदमी तुम सब्के बारे में पता चला चला अब बताया उन्होंने आप अपकी माली आदा बहुत ही कराम है मोग आंपर कЛे भी शादी कर्था में पफोल्डना और वो बहुत बड़ी शादी होगी, बहुत लोग खाना खाएंगे, बहुत धुम नाम से शादी होगी, दस पीडियों तक कहाँ वाले इस शादी के बारे में बाते करते रहेंगे मेरे होने वाले साले के बारे में बताओ, वो तो वाग होगा, उसको कोई पकड़ नहीं पाएगा, वो डॉन कामिता बच्चर होगा फिर वही बात, भाई को फिल्मी हीरो लोगों के बारे में मत बता, घर के दमाद के बारे में बता, दमाद क्या है वो तो तलवारों से खेलने वाला होगा जहां से आप सोच रहें वो वहां से नहीं आएगा वो कहीं और से आएगा बस इतना काफी है चाहिए आप वैली थोड़ा आनाज दे दो मालिक आपकी जैहो हर्योम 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 हाई मेरे साले को बुलवाओ मैं यहीं बात कबसे तेरे मूँ से सुनना चाहती थी वंशी तुमने क्या बताया था शेहर में क्या करते हो हेर स्टाइलिस्ट हाँ जो भी है मेरी छोटी बेहन को अच्छी तरह तयार करो उसका होने वाला पती आ रहा है बेटा नंदीनी के बाल तो चिडिया की घोसली की तरह दिख रहे है दादी वाँ आप चुप रही है आप नहीं समझेंगी मैं इसलिए पूछ रही हूँ इसके दुकान में ऐसे गराक आते होंगे ना दुकान मतलब वो जहां तुम यह सब काम करते होगे दुकान ओ अच्छा हाँ आते आते हैं रोज तुम सोदोसो कमा लेते होंगे ना अगर यह सोदोसो नहीं कमाएगा तो शहर में इसका गुजारा कैसे होगा दादी मैंने कहा न जाओ यहां से हे भगवाद मैं जातो रही हूँ गुसा क्यों हो रही है देखो बेटा इसे जल्दी से तयार करके न हमने जो किया उसके लिए मैं क्या हसो और खोश हो जाओ बोलो है हसी आरी है ना हसो मैं बात सुंदर लग रही हो ना पागल हो तुम मैं तुम्हें सुंदर किसी और के लिए नहीं बना रहा हूं मैं तुम्हारी सुंदरता तुम्हारे घरवालों को दिखा रहा हूं मैं दि तुम्हारी मूचे कमाल की हैं। आप ही कहते हैं ना भाईया, मूचे मर्दों की शान होती है। शाबबाश। भाईया, आपके लिए एक तोफा लाया हूँ। तोफा? हे, अंदर ले क्या हूँ। ये लो भाईया, आपके लिए तोफा। वाह। एक यवार में सिर्धर से अल बहुत सुन्दर लग रही हो, बेहन। कहीं मेरी नजर न लग जाए। भावा, कैसी लगी मेरी बेहन। कैसी लगी ये भाईया। बहुत सुन्दर। बिलकुल एश्वर्या राय। बावा, हम बच्पन में साथ खेले हैं, तुम मुझे अच्छे भी लगते थे। लेकिन मैं तुम से प्यार नहीं करते हूँ। कम से कम तुम तो समझो। भाईया, मैं नदनी को पसंद करता हूँ। वो भी मुझे बहुत पसंद करती है। काफी है। शादी के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। अच्छा समुरत ताय करके मुझे खाबर कर देना। बाबा, तुम आज रुक क्यों नहीं जाते है। नहीं भाईया, एक रेलवे कॉंट्रेक्ट लेने जाना है, फिर कभी रुकूंगा। चलता हूँ। एई। तुमने मुझे दिखाया कि मेरी बहन कितनी सुन्दर है। तुम में काफी अच्छी हो गेता है। शाबाश। मुझे एक चांस दीजे, मैं आपको भी बदल दूँ। मुझे भी। मेरे भूपती को भी थोड़ा सुन्दर बना दो। इसने आखरी बार पाउडर कब लगाया था पता दी। तुम बोलना बोच। जब आप अपनी बहन को सुन्दर देखना चाहते हैं। तो आप खुद क्यों यह सुन्दर दिख सकते हैं। भाई, इस बच्चे को एक चांस दे के देखो ना भाई, मान जाओ न। भाई भाई, मान जाओ न। भाई इतनी सी बाद मान लो न। बोच पूरी हिरो की तरह दिखने वाले आपको मेरा वमसी हिंदी हिरो की तरह बना देगा सर। नंदिनी, तुमने सब के सामने ऐसा क्यों कह दिया के बाबा तुम्हें पसंद नहीं। तुम्हारे भाई ने वो बात तो सबके सामने हस के टाल दी लेकिन अंदर से वो बहुत दुखी है आपने तो कितने आसानी से समझा दिया कि भाया कितने दुखी है लेकिन आप मेरा दुख नहीं समझ रही मैं उसी सिलसिले में तुमसे बात करने आई हूँ तुम्हारे दिल में कौन है बताओ, क्या आप लोगों को पता नहीं है, कि मैं किसे चाहती हूँ, लेकिन फिर भी आप सब लोग चुप हैं, कारण भाईया, जब तक भाईया मेरे दिल की बात नहीं समझ पाते, तब तक मैं भी उन्हें कुछ नहीं बताऊंगी, देखते हैं क तुम लोग निकलो यहां से, क्या बोल रहा है तू, भाई को छोड़के नहीं जा सकते हूं, अरे यहां कोई तमासा थोड़े ही हो रहा है इन लोगों को निकलो यहां से, आपका फैशियल वाला चेरा इनको नहीं देखना चाहिए भाईया, पद्रा, बाहर जाओ, चलो रह अरे हम साथ पूश्टों से यही काम करते हैं, अरे मैं यही देख रहा था कि तुम लोग कुछ अलग करने वाले हो, तुम रुपे निकलो सर, अब एक किस बात के, अरे यह देखने के लिए, अरे जो काम मैं रोज करता हूं, उसको देखने के लिए 100 रुपे दू, अरे उस मुझे थोड़ा सा देना, एए, मैंने का शीशा तु फोटो दिखा रहा है, यह किसी का फोटो नहीं है, यह तो आप ही है, मैं हूँ पकड़ता हूं भाई, मैं जब भी शीशा देखता हूं बहुत कुछ सा आता है, रिलेक्स, रिलेक्स, सब कुछ हमारे भले के लिए ही होता है, वैसे एक बात बताओं, आप पहले से ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, क्या कहा, मेरी उन मूचों के बगएर भी, पहले आप बड़ी-बड़ी मूचों के साथ जादू गर दिखते थे, लेकिन इन छोटी मूचों में एकदम हीरो दिखते हैं, आप मुझे दिलासा दे रहे हैं डॉक्टर, पर वो लोग इस गाह में कभी नहीं रह सकते, रिलेक्स, रिलेक्स, आपने सिर्फ अपने बाली होए हैं, आप नहीं चाहेंगे, तो भी वो वापस आजाएंगे, आप चिंता मत कीजिए, डॉक्टर, अगर वो मुझे मिल जाते, तो मैं उन्ने निम्बू की तरा निचोड़ देता, भाया, आप जानते मैं आपको इस क्रिस्टाउस में क्यो लाया हूँ, मुझे पता है, बार गया तो सभांसी उड़ाएंगे, कह दिया, लेकिन ये बात एकदम सही नहीं, यहां की हर्याली देखिए, यहां की धूब देखिए, आप सब कुछ भूल जाएंगे, आप वहाँ देखिए, वो गिरगिट, इस डाल से उस डाल पर कुदरा कितना अच्छा लग रहा है मेरी मूचें भी इसकी पूच की तरह थी, अरे यार, इसको फिर यादा क्या, आप नारियल पानी पीजे, यह बाईया, एक नारियल दो, पीलो बाईया यह क्या रहा है काते, यह भूपती नहीं है वो भूपती है, हाँ भूपती नहीं हो मैं भूपती हो मैं अरे बाप नहीं, आई वो भूपती यह भूपती यह भूपती यह भाई, मुझे चोड़ दो भाई, मैं कुछ बताना चाहता हूँ, वो लोग आपके सारे को मारे का प्लान मना रहे हैं भाई हूपती है हो बतानी यह वो भी जाहें जाब वह वो एंसी बतानी यह गल वह बहुती है यह जो भ्याँ ब्याँ कि बन्हारी ठाहर भात,ंवा पाल गां.. धह जुए जाओे लगी साइग, कि बन्हार भाल वाताग कि पाल कि ह आरे है। भाज़! प्राय। राज़! हाज़! फुकी! भाज़! भैज खार गटार पार पार फडोंड़ पार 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 जंक बजने कि एकान का उनक भार फार भीड़ीर का वार गोंड़ हुआ है अचाहा है अच्छाह चलिए अच्छाह चलते हैं नहीं रहने दो आपका खुन बह रहा है मैं बजपन से नंदनी को चाहता था लेकिन वो तुमसे प्यार करती है यह जानकर मैं तुम्हें जान से मार देना चाहता था लेकिन तुमने मेरी जान बचाई नंदनी के लिए तुम बिलकुल सही हो नंदनी का ख्याल रखना चल भाई इसी ने बाबा को मारने की कोशिश की यही है वो इसे गुधम में ले जाओ और बांदो अगर कल तक वेंकर ट्रेडी ने मेरे पैर नहीं पकड़े तो इसका सिर उसके घर के बाहर टांग दूँगा चल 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 तेरी दो देवी मा आज मैं आपको एक बली चड़ाऊंगा ले किया उसे भाई वो हमारी कैद से भाग्या भाई पर वो भाग कैसे गया उसे मैंने यहां से भागाया मुझे डर था आप उसे मार देंगे तुमने यह तुम्हारी बहुत अच्छी किस्मत है कि तुम साथ दिनों तक हमारे महमान बनकर यहां पर रहें आज की बाद सात्मा दिन खतम, शाम होने से पहले निकल जाओ, नहीं गए तो, सिर्क काड़ दूँगा तुम्हारा अब मेरी बात सुनो, तुमने मेरे दुश्मन की जान बचाई है, तुम कभी मेरे परिवार का हिस्सा नहीं बन सकते, नेकला बस एक बात कहनी है, यहाँ गाम के लोग आपकी बात सुनते होंगे, लेकिन वो जो फैसला लेता है, उसको कोई नहीं मिटा सकता और उसने कहा है, कि नंदनी, अगर आप किसी को दिल से चाहते हैं, तो वो आपको मिलकर ही रहती है देखो बेटी, हाल लड़की के माबाप हमेशा तीन आउसरों का ही इंतजार करते हैं, उसके जनम होने का, बड़ा होने का और शादी बेटी, अपनी शादी के लिए अपने भाई की ही बात सुनो, मेरा भूपती हमेशा तुम्हारा भला ही सोचता है मैं तुम्हे और तुम्हारे भाई को बहुत अच्छी तरह से जानते हूँ, जिस दिन से मैं इस घर में आई हूँ उन्होंने मुझे तुम्हे सौंते हुए कहा था, कि मैं तुम्हे बेटी की तरह संभालू, कुछ जिम्मेदाईयों के लिए कुछ त्याक करना पड़ता है एक लड़की को बहुत से समझोते करने पड़ते हैं अगर तुम अपने भाई को खुश देखना चाहती हो, तो तुम्हे भी खुश रहना होगा तुम्हारे भाई इस गाउं के लोगों के साथ न्याय करते हैं, तुम्हारे साथ न्याय कैसे करेंगे, भरूसा रखो अरे इस दलदल से बाहर निकल एब और खुशी से रहे देक मैं कितना ज़्यादा खुश हूँ अगर तुझे खुश रहना है तो इस दलदल से अह própria कितनी बगबग करेगा मैं निननी के बारे में सोच रहा हूं उसके बारे में मत सोच उसका भाही तुझे काट डालेगा आप बंदूग लेके क्यों बैठें आपने वमसी को शाम तक का वक्त दिया था ना भाई की चेतावनी के बाद आप बो इस गाउं में पैर रखने की कोशिश नहीं करेगा तो पर बंदूग किस लिए इस बंदूग की गोली में मेरे दुश्मन का नाम लिखा है नहीं छड़ूँगा सुनिये जी वेंकटेश ने कहा है कि गन्ने के ट्रैक्टर शाम की पुझा के लिए यहां आ जाएंगे ओ ठीक है नंदिनी अंदर यह जाकर देख लीजिए नंदिनी आओ भाईया देखिए मैंने उस सब कुछ बनाया जो आपको पसंद है क्या तुम आज कल इसलिए उदास रहती हो कि मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी मैं चाहती हूँ आप खुश रहे तुम भले ही अपना दर्द छुपाने की चाहे जितनी मर्जि कोशिश करो पर मुझसे कैसे चुपाऊगी अब वमशी को पसंद नहीं करते ये आपकी मर्जी है मैं वमशी को पसंद करते हूँ अगर हम किसी को दिल से चाहते है तो वो हमें जरूर मिलता है कितनी गर्मी है यहां मुझे बार बार टॉलेट जाना पड़ रहा है यह ठीक तो नहीं है पर एसे काम चला सकीते हैं थोका काला है लेकिन चल गई इस गाव में गुंडे ही नहीं इस तरह के लोग भी रहते हैं क्या गन्य के टेक्टर में जो बम है वो पूटेगा ना बिलकुल डाउट नहीं है जैसे ही बूपती गन्या खीचेगा वो फड़ जाएगा आदे गन्टे में पैंगलोर की ट्रेन है तू निकल जा और तुम मुझे कुछ नहीं होगा तू निकल भाई ये पहली फ़सल है यदि आप हमेशा की तरह एक गन्या खीचेंगे तो हम ये फ़सल मंडी में भेज सकते हैं इस बार मैं नहीं की चूंगा इस काम के लिए मेरी बेहन के हाथ सब सशोब है जानती हूँ तुमारे बेहन तुम्हें बहुत प्यारी है लेकिन सालों से ये काम घर का मुख्या ही करता आया है ये प्रथा बदल नहीं सकती तुमें ही करना होगा हाँ भाईया आप ही जाए मुझे ही करना होगा ठीक है भूपती तुमने खत्रा मोल क्यों लिया नंदिनी के लिए तो नहीं मैं नहीं चाहता था कि गाउंवाले अपना भगवान खोदे अगर मैं मर जाता तो तुम्हारे रास्ते का काटा साफ हो जाता ना अगर मुझे आपके बहन मिल गई तो मेरी जिन्दगी सबर जाएगी लेकिन अगर आप जिन्दा रहे तो गाउं वालों की जिन्दगी सबर जाएगी मैं चलता खुद के बजाए तुमने मेरे लोगों के बारे में सोचा यही यही बात पसंद आई तुम इस गाउं के दामाद बनने के लाइक हो पर इसमें तुम्हारी कोई बढ़ाई नहीं मेरी बहन की है दंदने तुम्हारी पसंद बहुत अच्छी है कैची बगड़के बाल काटता हूँ उन्होंने इसके उसी हाथ को तोड़ दिया मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है मैं तो यह सोच रहा हूँ कि आगे क्या होगा पर कौन आ रहा है थो करना क्या चाहता है अब वो उसे भचा के करना क्या चाहता है मुझे उसकी पॉलिसी को समझने नहीं आ रही है उसकी पॉलिसी से तो लगता है कि वो पहली बार में सबको मारता ही है माँ भारत में कृष्ण भगवान पांड़ों की तरफ से थे ये किस साइड से पता नहीं चाहिए वो किसी की तरफ हो जी जाजी मैं उन दोनों को नहीं चोड़ूँगा इनों ने तुम्हें और तोर बच्चों को मारते लिए नहीं चुप करता हूँ अब वो भूपति घाल शेर की तरफ घूम रहा है अरे भाई यह क्या कर रहे हो चलो बैठो श्रीमान जी यह क्या आप शेर जैसे दिखते थे अब बिली जैसे दिखने लगे अरे वो सब भगवाज चोड़िये जल्दी से हमारे साब का भुष्ट बताईए बताताओं इनका भी भविष और आपका भी मेरा भविष बताने की कोई जरुरत नहीं है साब का बता दो वही काफी है परवतों के देवतार रेड़ी का भविष बताओ यह बहुत परिशान है स्रीमान आप एक परिवरतन काल सरों गुझर रहे हैं और स्रीमान भग्या, आपका साथ नहीं दे रहा है यह अभी की चिडिया से तो अंड़े निकलबाने है रहा है दूसरी चिडिया लाकर क्या करेंगे हमें ही कुछ करना पड़ेगा कितने बार बोला तूजी बीच में मत बोला कर बाहर के लोगों के सामने मेरा कच्रा हो जाएगा चीडिया के बारे में छोड़ दीजे गुरूजी पॉलिटिक्स के बारे में कुछ बताइए इस साल मंत्री आप ही बनेगे गुरुजी कितने साल होगे, किसी ने मुझसे बात कहीं नहीं, ए सरसुदी, मेरी बात सुन, थोड़ी चीनी लेकर आना मैं इनका मुझ चीनी से बढ़ दूँगा, इनका चीनी से क्या होगा, शराब की पूरी बोतल दे दो, ने स्रिमान, हाप से काम चलेगा, वो भी ले लो, स्वरक की अपसरा यहाँ पे, फूलों के साथ सजी हुई, यह लड़की है कि बिजली, इसे में ले जाओ क्या, ए गुरुजी बैट जा, बैट जा, मेरा भविश्य बता, चल तो अंदर जा, स्रिमान, इसको अपने साथ बिठाए, परवतों को देता खोशो के आशिरवात अरे पुजारी जी, इनकी जिंता छोड़ी है, अभी इनका भविश्य बताई है, तुम लोग क्या बकवास कर रहे हो, मेरा भविश्य बताना छोड़ो, मुझे उस भूपती का भविश्य बताओ, अरे आप इससे क्या बूच रहे हैं, मैं ही बता देता हूँ, आप अगर हार गए तो वहाँ जीच जाएगा, सत्य बचल स्रिमान, परवत के देवताओं की कसम, बाढ़ में गए तुम्हारे परवत देवता, मेरी भलाई इसमें है, तो वेंका ट्रेटी भगवान की भी नहीं सुनेगा, यहले चल भाग, ओहो, क्या समझाओं मैं, हेमा हो, जया हो, अचान जा रहे हो, कोई भी हो, हुरहा, वाँ कहा जा रहे हो, स्रीमति जी से और पुरानी साड़ी माँगा, जाता हौँ, परानी साड़ी क्यों, जो पेन रखी भाई ले जा, अवे निकल जा है, यहां रहे, इलोगो का कुश नहीं हो सकता, मैं यहां के बंद रखू या ख क्या हुआ दादी वहाँ दिखो इसे क्या हुआ हालो लोग ऐसी उदासी शादी के बाद दिखाते हैं तो मभी से ही बता हुआ क्या आप सब तो आप बहुत खुश हो ना तो खुश नहीं होना चाहिए ऐसी बत नहीं है मुझे आपको मनाने में काफी समय लग गया लेकिन मेरे पिता जी को मनाना बहुत ही मुश्किल काम है वामशी तुम अब अकेले नहीं हो मैं भी तुम्हारे साथ हूँ तुम्हारे पिता जी आखिर करते क्या हैं वो हाई कोट में जच थे अरे पहले क्यों नहीं बताया मेरा काम आसान हो गया न्याय और अन्याय के बारे में उन में ज़्यादा समझ होगी वो तुम्हारे प्यार के साथ जरूर न्याय करेंगे मैं तुम्हें जबान देता हूँ ये होके रहेगा भाई आप तो मान गए मगर इसके पिता जी नहीं माने तब अगर पिता जी नहीं माने तो इसकी माँ को मनाऊंगा क्या हुआ कब तक तु ऐसे लड़कियों की तस्वीर देखता रहेगा जब तक मेरे बेटे की शादी नहीं हो जाती तब तक तुमने कहा था कि वो दोस्त की शादी में गया है वापस आ गया है इसलिए फोटो सेशन हुआ न मुझे हर हाल में एक अच्छी मैचिंग चाहिए डाडी डाडी ऐसे तो कोट रूम में बलाते हैं हाई इंकल डाडी भाईया का है मैं भी उसी का अंतिजार कर रहा हूं एक घंटे हो गया उसको अंदर गय हुए भाईया बहिया क्या हुआ ज़र अपने हाथ दिखाओ पर बताओगी क्या है बोला ना हाथ दिखाओ मजाग बन करो भाईया मैं चाहती हूं हर्जन में तुम ही मेरे भाई बनो सच में या पैसो के लिए ओ भाईया मेरे प्यारे भाईया चलो पैसे जल्दी निकालो यह सुर क्यों परिकड़ गया देखो नमात्मा गांदी कितने उदास दिख रहे हैं अच्छा बड़े फ्रेम वाले तो मेरा मनी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा इन दुनों के प्यार को देखके दिल को सुकून मिलता है अंकल हाई अंकल कम कम वाट प्लेजन सप्राइज मैं अकेली नहीं आई हूँ कि हैंसम का है वह अपने रूम में है क्या हूँ अंकल ऐसे क्यों देख रहे हैं नहीं बेटी अभी फोटो में देखा था सामने देखके सौक हो गया है मैं वंशी को शौक देने ही आई हूँ अंकल चार नमर वाली लड़की भी आएगी हाई अंकल मुझे क्यों नहीं बताया कि तुम भी आ रही हूँ जिससे मिलने आई हूँ उसे भी पता नहीं है यह क्या हो रहा है ये चारों लड़किया एक साथ क्यों आई यह चारों लड़किया और सबको अंकल वम्शी के दिल में हम लोग में से कोई नहीं है वो किसी और से प्यार करता है मैरे जाब made in heaven अंकल और उसे साबित करता है हमारा सच्चा प्यार अगर आप 100% जज हैं, 1000% पापा भी है तो वम्शी के प्यार के साथ नियाए ज़रूर कीजिए अंकल इतिहास में उन्हें मारते थे जो प्यार करते हैं लेकिन प्यार को कोई नहीं मार सकता गुडबार अंकल तोमारा बेटा अच्छा चटका दे रहा है मैंने चार वेदों को देखा, 4000 कुंडलियों को देखा उन्हें से चार लड़कियों को चार दिशाओं से चुना अब ये पाच्छुई लड़की कौन है भावा भाईया, वो तुमसे बहतर पोजीशन पर है अरे चुप करना, मुझे तो चिन्ता हो रही कि आगे क्या होगा चिन्ता करने की कोई जुरूद नहीं फर्स्टेट मेरे साथ रहेगा ना और में एमर्जेंसी एट के साथ वामशे शेर दहार है चियर्स उन चार लड़कियों को चुन्न में मुझे दो साल लग गए लेकिन तुम्हारे एक जटके ने मेरे सारे सपने को तोड़ दिया वाट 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 शॉट लेकिन फिर भी मुझे गर्व है आखिरकार मेरे बेटे ने किसी को चुन लिया वो भी मिना मुझे पूछे हुए चलेगा, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता I am proud of you my son, come on फिर तुम उस लड़की को तुम्हारी मा और मुझे कब दिखा रहे हो आप उसका फोटो देखेंगे No more photos, sentiment काम नहीं आएगा, सीधे live देखेंगे मुझे बहुत खुशी है कि तुमारी बहन की शादी एक अच्छे घर में हो रही है बहुत खुश हूँ मैं आप सब लोग यहीं पर हैं मुझे पता है कोई मेरी help करो फ्लीज यह सब क्या नाटक है आपका get up setup बदलने के लिए वंशी ने यह सब भेजा है क्यों इस get up में बुरा ही है क्या यह get up आपके गाउं के लिए तो ठीक है आपके लिए तुम लोग मुझे ऐसे मत देखो जैसे हम गुनेगारों को देखते हैं मैं मेहमानों के साथ अच्छे से पेशाऊंगा और इज़्जत से बात करूंगा उनसे ओके देख मेरे बाई तू बास से मुकर्णमत रिष्टा कबूल कर ले मा यही है बाबी क्यों जी लड़की बहुत सुंदर है ना बहुत सुंदर है मुझे लगता है कि मैने उसको कहीं देखा है मैंने पहले से देखा नहीं लेकिन मुझे यह आदमी गडबर लग रहा है ये तुमारा पुलिस और दिमाग बोल रहा है रिटार्ड होने के बाद पुलिस पुलिस ने रहती क्या डेड़ी ये मिस्टर भूपती है नमस्का नमस्कार जच साब ये मेरी पत्नी वो बहन नंदिनी और वो मेरी दादी और मैं डॉक्टर वेदनात रेड़ी ऐसे बोल रहे हो जैसे राश्यकर एड़ी हो ये है भद्रा और ये बली अपने भूपती जी के राइट हैंड और लेफ्ट हैंड मतलब राइट साइड का घर लेफ्ट साइड का घर दोनों नेबर हैं बहन नंदिनी आशिरवाद लो तुम्हारी शादी किसी भी घर में हो मैं चाहूँगा हमेशा तुम खोश रहो बहुत अच्छा आशिरवाद था मुझे पसंद आया कल की बात तो कोई नहीं जानता लेकिन ये आशिरवाद हमेशा रहते हैं हाँ भाई सही का ये आपका भाई है जी नहीं तो आपको ये भाई है क्यों कह रहा है क्योंकि इनके लिए ऐसा ही है ये छोटे भाई जैसे है देख क्या रही हो भवानी दो ना ये क्या है ये आपके लिए है मुझे ये सब पसंद नहीं है ये हमारा रिवाज है, दो इने, ली जी, सर, आपका बेटा मेरी बेहन से प्यार करता है, अगर हम इनकी शादी करवां दे, देखे भूपती जी, ये जो प्यार है न, इसमें दो दिलों का संबंध होता है, लेकिन शादी दो परिवार से संबंधित होती है, मेरे इसाब से शा अच्छा, मैं दो दिन के बाद यहां आऊँगा, आशा करता हूँ, आप अच्छी खबर सुनाएंगे चलता हूँ सर, सभाल के जाईएगा अब मेरे पास उनकी फोटो भी है, वोइस रिकॉर्डिंग भी है, उसके एरिया के ऐसा ही से बात करता हूँ, उस भूपती का इतियास निकालता हूँ आप टेंशन बत लिजिए, वो खरा सोना है, खरा सोना ज़रा खोल के बताओ, वो जजज के ओदे से रिटायर नहीं हूँ है, रिजाइन किया हुनोंने रिटायर जजज के बारे में सुना था, रिजाइन जजज क्या होता है वो प्रेश्टिज पटवर्धन है, असल में हुआ ये था वो चाते थे उसके परिवार के लिए मैं उसको छोड़ दू, उस ड्रग डिलर के करण कितने बच्चे बरबाद हो गए, यंग जर्नेशन एकदम खराब हो गई, ऐसे आदमी को छोड़ दू, इसलिए मैंने उस ड्रग डिलर को पांच साल की सक्स सक्स सजा सुनाई और अप अपने जॉब सिस्तिपाद दे दिया, आपने सही नहीं आए दिया, फिर आपने जॉब क्यों चोड़ अशर? मुझे इस केस में नहाय करने के लिए, उपर से पॉलिटिकल प्रेशर बहुत था, इसलिए मने रिजाइन दे दिया, अगर आप जैसे कुछ और अधिकारी हो त फिर कुछ और कुरसियां खाली होती? आपने कहा था, दो दिन में फैसला सुनाएंगे, हम उस अच्छी खबर का बेसबरी से इंदेजार कर रहे हैं। अच्छी खबर है, लेकिन आपके परिवार के लिए नहीं, मेरे परिवार के लिए। जैसे शादी के लिए दूलन की कुणली निकालने पड़ती है, उसी तरह मैंने आपकी जनम कुणली निकाली है। पर किसी जोतिश्य नहीं, पुलिस और प्रेस से। टाइम्स, वारताहर, जयोती, हिंदुस्तान, आपका इतिहाज इन सब में छपा हुआ है। अगर आपने इस सब कुछ स्वतंद्रता संग्राम के लिए कि आ होता, तो शायद आपको भारत रत मिला होता। लेकिन आपने ये गुना अपने अपने स्वार्थ के लिए अपनी गल्तियों को छुपाने और अपनी ताकत दिखाने के लिए कि आ है। आप एक तना शाह हैं। आपको पता ये क्या है? इंडियन पिनल कोट इसके अंदर हर गुना के लिए एक सेक्शन है। जो गुना आपने किया है, किसी भी सेक्शन के अंतरगत आपको सजा मिल सकती है। ये सब कहानिया पुलिस ने लिखी हैं, जो कहानों के लिए थोड़ा कड़वी हैं। आप जैसा इंसान, इस घर के लिए बिलकुल ठीक नहीं है। आप एक ताना शाह हैं एकदम खतरनाक अगर आज आप किसी को मारेंगे तो दस साल के बाद आ करके उसका बेटा आपको मारेगा और तो और वो मेरे बेटे को भी मार सकता है मैंने इसको पालपोस कर बढ़ा किया है आपके गुनाहों की बली देने के लिए नहीं सुनी जी तुम्हारे भाई ने मारा होता ये तुम्हारे बतक्रिस्मती है कि तुम इनकी बहन हो जट साब ये रिष्टा वंशी और नंदिनी के बीच है मेरे और आपके बीच नहीं मैं बहन की खुछी के लिए कुछ भी करूँगा आपको क्या चाहिए मांग कर देखो लाक अगर घर बोलोगे तो पूरी गली ही खरीद दूगा सब मेरे खांदान को चानते हैं साथ पीड़ी से मेरे लिए ये रद्दी कागज है जिसके मन में भी जो आता है बस लिख देते हैं अब बोलो मुझे दौलो दौलत नहीं चाहिए इज़ददार परिवार चाहिए आप लोगों को सजा देते हैं और मैं मारता हूँ धर्म के लिए अगर आप मारे तो न्याए मैं मारू तो गुनाह आप चाहे जो कुछ भी कहें लिगने शादी नहीं हो सकती मैं कितना बड़ा तानाशा हूँ ये तो मेरे इलाके में आके पता चलेगा आपको आप में कुछ मिशानी है आपको पता है शादी क्या चीज होती है जिन्दगी भरकर साथ तुमसे रिष्टा जोड़के कुछ जी नहीं सकता बड़ा तै यही मैंने आपके बेटे से कहा था मैंने कहा था तू कभी मेरी बेहन से शादी नहीं कर सकता पर उन दोनों के पयार के आगे मेरी जिद्बी जुक गई सिर्फ मैं ही नहीं, हर किसी को पयार के आगे जुकना ही पड़ता है आप दूले की तरफ से हो, आप हमसे एक कदम आगे ही हो, हम लोग लड़की वाले हैं हम आपसे दस कदम पीछे ही हैं, एक भाई होने के नाते, मैं कुछ कहना चाहता हूँ हम हर फैसले के लिए हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं, आप हमारे हाई कोर्ट हैं इसलिए मेरी बेहन के प्यार के साथ नयाय कीचेगा, मैं जल्दी ही वापस हूँगा, नंदे ने अपने ससूर से आशिरवात लूँगा हलो, डॉक्टर साब बोल रहे हैं, मैं डॉक्टर वैदनात बोल रहा हूँ राद को हैदराबाद बिर्यानी कुछ ज़्यादा हो गई थी, तो पच्चे नहीं रही है, कौनसी दवाई लूँ अरे, आप भी तो डॉक्टर हो मेरी फीश थोड़ी ज़्यादा है वो जजज है तो क्या हुआ मेरे पोते के बार में उल्जी सीदी बाते करेगा, वो इस रूटरा देवी का अच्छिता से जानता नहीं है अगर मैंने साड़ी बाली रो हाथ में तलवार खीच ली ना तो चोड़ों तरफ लॉश ही लाश ही देखने को मिलेगी भड़ाया जजज का बच्चा दादी मा, शान्त हो जा क्यों शान्त हो जाए हम उनके घर रिष्टे के बात करने गए थे और उन्होंने हमसा किस तरह से बात की मजह माफ करना भईया मेरी वज़े से आज आपको इतना अपमानित होना पड़ा इस सब मेरी वज़े से हुआ भाई, एक बार हाँ कर दो उस जज का सर तुमारे कदमों में पड़ा होगा हाँ भाई, काट डालेंग उससे क्या हुआ अप, ऐसे हस क्यों रहे है उस जज ने गलत क्या किया उसने मेरे बारे में बताया ये बताया कि वो अपने बेटे से कितना प्यार करता है मेरी जिन्देगी में पहली बार मेरे सामने कोई खड़ा होके सच बोल रहा है मैं उस जज का सम्मान करता हूँ और वो भी मुझे जल्दी समझ जाएंगे और वो भी मुझे उतना ही सम्मान देने लगेगे नंदिनी मैं तुमसे वादा कता हूँ कि ये शादी जरूर होगी किसके नाम से पूजा करानी है वामसी मेरे होने वाले जीजा उनका गोत्र गोत्र अक्षे धारी आप लोग आरती लिखे एए रोक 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 लगता है ये इसी शहर की है आदेखते हैं एए चल चल्दी बट भाई आज कलो जज के बेटे के साथ घूम रही है शादी भी करने वाली है पास पास आँ चला रहा हूँ चला रहा हूँ आज चला रहा हूँ आज पास साल के बाद मैं जेल से बाहर निकला हूँ मुझे रिसीब करने के वजाए तू रोड़ पे घुम रहा है अरे भाईया आप नहीं जानते वो लड़की कौन सी लड़की जज की होने वाली बहू है जज की होने वाली बहू उस जज की बेटी को उठा तू आज उसका रेप करना इसका रेप बाद मैं करेंगे जए खरेद के माली को वो जए की जानते वाला बाद में जएकिन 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 क्वेकिन जो भी इस देश में पैसा कमाता है उसे टेक्स भरना पड़ता है लेकिन तेरे बाप ने मुझे पांस साल के लिए जेल में भेजा और मैं एक रुपिया भी नहीं कमा पाया और तेरा बाप करोड़ पती बन गया अब तेरे बाप को भरना पड़ेगा मेरा टेक्स मतलब एक साल का एक करोड़ और पांस साल का पांस करोड़ तेरा बाप पांस जनमों तक भूल नहीं पाएगा जो अभी हम तेरे साथ करेंगे देखती रहना तु हम क्या करते है पहले ये डील तुम साइन कर लो उसके बाद तुम्हारे दोस्त भी साइन कर लेंगे कर दोस्त को फोन करें अरे छोड़ना यार अच्छा बता डीजीपी क्या करेगा वो कमीशनर को फोन करेगा कमीशनर पुलिस को फोन करेगा एक बार पुलिस में कंप्लेन हो गई तो वो लोग श्वेता को जिंदा नहीं छोड़ेंगे मैं इनसे 20 साल से डील कर रहा हूँ तुम ये बास समझ नहीं पाओगे बला ही तुम स्वेता की पिता हो लेकिन वो इन आथों में भी खेली है मुझसे पैसे लेने में जिजग नहीं हो मैंने इतनी मुश्किन से ये पैसे जमा किये हैं मुझे श्वेता वापस चाईयے मुझे बताओ श्वेता कहा है मैं उसे लेके आऊँगा जल्द बाजी में काम प्रिकर जाएगा अभी उसका फोन आता होगा डाड़ी डाड़ी तुम ठीट तो हनो बेटी मैं बिलकुल जीखू थाइंग घॉट बेटी तुम उनसे कैसे बच के निकली नमस्ते जट सहाब आप यहां क्यों आए मैंने कहा थाना मैं जल्दी ही आऊँगा और मैं बादा नहीं तोड़ता मैं आपका फैसला सुनने आया पटवर्धन का सुनाए हुआ फैसला कभी बदलता नहीं है तुम्हारे जैसे लोग तो कभी बदलेंगे नहीं गाउस आकर कि चार दिन नहीं हु बोल रहे हैं खोड़ी दिर पहले आपने थैंक गॉड काहा था आपको थैंक गॉड को नहीं इन अंकल को कहना चाहिए ये क्या बोल रहे हुए यू बेंगे अब नहीं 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 ऐख बले हबाई मेरी बेहन के सवर्कों इससे कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए थी ना आप ने यहाद आशका स्थर काड़ देंगे है को नहीं ब्रूब राइड दो! राइड राइड दो! बाई, एए, बले, भाई, एए, तुने भाई पे हाद उखाया, अब तु सन्ना नहीं बचेगा, क्या उखानेगा ये? बाई, इसका मेरे को जान से मार दो, मेरी बेहन के ससूर को दुबारा तकलीद दीना, काट के रख दूगा, कौन था भी ये? अब नियुक्त के सब्सक्राइब दो, मैं अब अपने जिन्दगे में किसी का अइसान पसंद नहीं, ये मेरी बेटी को बचाने के लिए इड़े अंकल अगर पांच मिनट भी देर से आते तो मेरी जिन्दी बर्मार ढहती हैं.. आप इन्रेशे सभने बाझा बढूत शोचा है इस देस में रोज हजारों रेप केस कोट में आते रहते है ducks गुनेगार को सजा मिलती हैं लेकिन एक लड़की की खोई इज़त एक जज़ वापस नहीं दे सकता रो मत बेटी तुम्हारे पापा को तो सिर्फ याए धार्म से मतलब है और किसी से कोई मतलब नहीं अब कुछ समझ में आ रहा है मेरे ये काम करके तुम दिखा रहेगो तुम अच्छे इनसान हो तुमने मेरी परिवार का दिल जीत लिया है लेकिन तुम मेरा दिल नहीं जीत सकते उसके लिए तुम्हे अपने गाउं के लेक्शन जीतना होगा बीना किसी वाइलेंस के हाथ में तलवार लिये बीना सिर्फ अच्छाई से फिर मैं इस रिष्टे के बारे मैं सोचूँगा किसी और की बातों में भरोसा नहीं करना चाहिए आप मेरे गाओं आईए फिर मुझे देखिए मैं अच्छा आदमी हूँ या बुरा आदमी हूँ आप डिसाइड कीजिए क्या हुआ जच्छाब आप मेरे गाओं को देख कर हस रहे हैं नहीं मैं आपको देख कर हस रहा हूँ आपके घर जाने के लिए आपके साथ पांच गड़ी आगे पांच गड़ी पीछे चल रहे हैं और सो लोग सिक्यूरिटी के लिए हैं यह security मेरे लिए नहीं, आपके लिए है, आपने अपनी जिंदगी में बहुत सारे फैसले सुनाए है, कुछ लोगों को न्याय मिला है, कुछ लोगों को नहीं, कोई भी किसी भी वज़ा से आपसे बदला ले सकता है, आप मेरे महमान है इस वक्त, आपको कुछ नहीं होना चाह हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान, मैं सोच रहा था, उस नहीं की शादी मैं करवाऊंगा, और उस भूपती की इज़त मिट्टे में मिला दूँगा, भूपती इस शादी के लिए कज़ा मान गया बे, क्या फरक पड़ गया, वो रोड़ पे बैठके कटिंग करता है अगर किसी का थोबड़ा अच्छा हो, तो कोई भी अपनी बेटी देने के लिए तयार हो जाता है, तो बड़े के सिवा उस नहीं के बास है क्या जो उसकी बैठके अपनी जिंदगी खराब कर रहा हूं, शेहर में चले जाओ, सभी लोग एसी में बैठके कटिंग करते हैं, और कटिंग के 1000 रुपे भी लेते हैं, इतना ही नहीं, उनके पास कटिंग करवाने के लिए बड़े-बड़े हीरो लोग आते हैं, लड़के का थोबड़ा भी अच्छा है, इनकम भी अच्छी है, अब दोनों की बस शादी हो रही है, तो, यह शादी नहीं हो सकती, यह उनको अपने घर बुला, उनके सामने मुझरा करो, धक धक करने लगा, ओमोरा जीरा, डरने लगा, सजना, ऐसा का होगी, तो अब जाके तुम्हारी खुजली मिटेगी, चाल पागल गएंगी, आप यहाँ पर क्यों गड़ी है, चला अंदर जा, वो वूपती जो भी चाहत है, भोगने वाला काटता नहीं, चुपका, इस बार भोगोंगा नहीं, काट लूँगा, आंटी जी, कब चलेंगे कांची, क्यों, अभी से तिरत करना चाहती हो, नहीं, शादी के लिए अच्छी साडियां कांची में ही मिलती है, कांची नहीं, हम कला मंदिर जाएंगे, ब इतना हिलो मत भावी, यह क्या, मुझ पे रोब जमा रही हो, मैं आपकी ननद हो ना भावी, इतना हग तो मेरा बनता है न, क्या बोला इसे, डाडी, इस लड़की को क्या बोलाया तुमने, भावी, इसका एक नाम भी है, क्या है वो, नन दिनी, करेक्ट, इसको इसी नाम से बोलाओ, भावी इसको शादी के बाद बोलना, क्यों बनाओ नाम से, भावी, भावी, मेरी प्यारी भावी, मेरी अच्छी भावी, क्या बात आपने इतना खाना बनाया क्योंकि हमाई है नहीं बेटा रोज बनता है तो सुब़ शाम इतना खाते हैं रोज इस घर में 30-40 लोग खाना खाते हैं हमारे घर से कोई भूका नहीं चाता ड़ादी खाना कैसा लगा खाना तो अच्छा ही है लेकित थोड़ा तीखा ज करते हैं मैं नंदिनी तुम भी हमारे साथ खाना काओ मैं बात में खालूंग अंटी सब कुछ तो यहां है हमें और कुछ नहीं चाहिए तुम बैठो रहने दीजे मैं बात में खालूंगे बुरा मत मानियेगा व ऐज उप्वास है पर किसलिएallyorn उतने साथ शुक्रवार का व्रत रखा है, ताकि उसे वो मिल जाए, जिससे वो प्यार करती है, वो शुक्रवार को पानी तक नहीं पीती क्या है ये? मैं तुम्हारे लिए जूस लाया, इसे जल्दी से पीलो और अपना व्रत तोड़ो मैं कोई भूख हरताल पे नहीं हूँ, उपवास है मेरा भगवान से कुछ मांगना, एक भूख हरताली हो गई ना मैं भगवान से क्या मांगूंगी? अपनी पसंद के लड़के से शादी करना, ये भी तो मांगना हुआ, अगर ऐसा नहीं है तो ये पीओ नहीं, आज मैं कुछ भी नहीं पी सकती दिन बीच चुका है, बारा बच चुके है, अब तुम ये पी सकती हो नहीं पिऊंगी, तुम पिला दो आहा, क्या किस्मत है मेरी देखा है पहली बार, साजन की आखों में प्यार अब जाके आया मेरे, बेचे मेरी को गरा वाह, क्या बात है बेटा, अपने पतनी से इतना प्यार तेरे पापा के साथ मैंने कितनी बार जगड़ा किया लेकिन उन्होंने एक बार भी मझे खाने के लिए नहीं पुछा और तुने भी तो खाने का छोड़ एक गलास पानी तक नहीं पिलाया जब मैं एक बार फिसल गई थी ना, तो कहा बोन स्पेशलिस्ट के पास लिए चलो तो भाईया ने कहा कि अमरे तांचन लगा लो मुझे थोड़ा सा भी नहीं दिखाया इसलिए तो कहते हैं बीवी आने के बार सब पराय हो जाते हैं तुमने भी तैसे किया अच्छा जाने दो यहां पर सब लोग नंदनी का वरत तुरवाने के लिए कुछ नकुछ लेकर आ सब्सक्राइब लां हो सक्षन फॉर निटियेट के तहत दहज लेना गुनाह तो आपको नहीं चाहिए नैंगी अच्छा साधी का मुरत ये बाग से अप सिदा शाधी पर पहुंच गए अगर हम और हम कुछ दिल से चाहते हैं वो हो के ही रहता है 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 बाई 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 बेंकर्ट के आदमें आपने घर पर हमना कर दे बाई चलो रहा है तुम लोग जो कर रहें बहलता है सेक्षिन 337 के अतररत तुम लोग अंदर डाल दूँगा है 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 रख जा भाई तुम रुकने के लिए क्यों बोल रहे हो एक एक को काट देंगे हम हम इने मार सकते हैं पर मैंने जच साब से वादा किया है अरे क्या उन्होंने आपको बहुत मारा डाड़ी यहां हर कोई किसी को बेवजा नहीं मारता है तुम्हारे भाई के तो हर जेकर दुश्मन है सच है बेटा जो धर्म की रहा पे चलता है उसके बहुत सारी दुश्मन होते हैं अरे ठीक है ठीक है बेटा आपको उठने की जरूरत नहीं बेटा हम आपके शहर में आये थे और आपके शहर में हम पांच दिन रुके थे वहाँ हम लोगों ने देखा कि यह वहाँ आम लोगों के लिए हर गली में एक ना एक मंदिर जरूर है मैं ये तो नहीं जानती उन मंदिरों में भगवान उनके कश्ट दूर करता या नहीं लेकिन इस छोटे से गाउं में अगर किसी को परिशानी होती है ना तो वो हमारे दर्वाजे पे आता है और उसके परिशानी दूर हो जाती है मैंने जिन्दकी में आज तक ये नहीं देखा लोगों की बाते सुननी पड़ रही है उसे मारवे खानी पड़ रही है मेरे पोते ने आज तक इतना नहीं सहा बहुत हो गया बेटा बहुत हो गया वो तुमसे मुकाबला नहीं कर रहा है बेटा वो अपनी बेहन के लिए समझोता कर रहा है आप यहां महमान हैं हमारी वज़े से आपको इतनी सारी चोटी लगी है हमें माफ कर दो बेटा, माफ कर दो, मैं जा रही हूँ वंशी मुझे लगता है हमने कोई गल्ती की है लेकिन किस चीज में? अगर उस दिन हमने मंदिर में शादी कर ली होती, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती तुम्हें चिंता करने की जुरूत नहीं है, मुझे अपने प्यार पे भरोसा है सुनिये जी मुझे बहुत डर लग रहा है, कल नॉमिनेशन्स है पता नहीं क्या होगा जो किस्मत में है वही होगा, तुम जा के सोजो बाबी चल मेरे साथ, मेरे साथ हाओ बताती है यह लो, बाबी यह सब क्या है? तुम कुछ मत बूछो, तुम्हारे प्यार को यहाँ न्याय कभी नहीं मिलेगा तुम्हारे पिताजी तुम लोग की शादी नहीं होने देगी बेटा कहीं जाके शादी कर लो और खुशे से अपना घर बसाओ अरे बात वो नहीं है, असल मैं मुझे पता है, तुम नंदीनी का ख्याल हम से जादा रख सकते हो मा आप तो यहीं समझाओ तुम कुछ मत बूल, हम दोनों यहीं चाहती है लेकिन भावी, जब यहाँ सब कुछ ठीक हो जाएगा मैं खुछ तुम्हें यहाँ बुला लूँगी, तुम लोग जाओ यहाँ से ओके, ओके, ठीके, चलिए, चलिए, पैठिए मेरे पिताजी हमेशा एक बात बोलते हैं जिन्दगी में तुम्हें दो रास्ते में लेके पहला रास्ता सही होगा और जो दूसरा रास्ता होगा, वो हमेशा गलत होगा गलत रास्ता अपनी तरफ खीचता है उसमें मुश्किले कम होती है पहले हमें लगता है हम जीत रहे हैं लेकिन आखिर में हम हार जाते हैं सही रास्ता वैसा नहीं होता पहले मुश्किले सामने आती हैं दादी की एक ही खुआईश है। वो इसकी शादी दिखना चाहती है। और उन्होंने ये भी कहा कि इन दोनों के दिल की इच्छा क्या है। अगर हम शादी करना चाहते तो मैं इसे किसी भी मंदिर में ले जाकर मंगल सुत्र पहना देता। और दुनिया की नजरों में हम दोनों एक दूसरे के लिए पती-पत्नी बन जाते हैं। लेकिन दुनिया से जादा हमें इन दो परिवार का आशिरवात जरूरी है। अब आप ही बताईए क्या हमें भाग कर शादी करनी चाहिए। मैं हमेशा चाहती थी नन्दिन की शादी धूमदाम से हो। लेकिन मैं भी यही कहना चारी है जो यह दोनों कह रही है। तुम दोनों चले जाओ यासे। भले ही तुम लोग हमसे छोटी हो पर एक्दम सही हो। जो भागता है वो कभी जीतता नहीं। और जो जीतना चाहते हो कभी भागता नहीं। मुझ पर विश्वास रखो। ये शादी सबके आशिरवासे ही होगी। बात वो नहीं है। मैं तुम दोनों पर पूरा भरोसा करता हूँ। लेकिन वो भुपती के बच्चा लड़ाई जगड़ा छोड़कर सादू बन गया है, ये बात मैं नहीं मान सकता। हाँ जीजा, जच की सर्त है अगर भुपती ने लाई जगड़ा छोड़ दिया, तब ही उन दोनों की साधी होगी। कूच जाईए, आप इस जग में मर्द की तरह कूच जाईए, जीजा जी, यही हमारे लिए अच्छा मोका है। इससे अच्छा मोका आपको फिर कभी नहीं मिलेगा। मैं नहीं छोड़ूँगा, वो पती को कुछ भी करके हमें रोकना होगा, और यह देखना होगा कि वह हमसे आगे न भलपाई। है, मोका पाते ही, अपने कुछ लोगों को उनके भीड में शामिल कर दो। सुनिये जी, क्या मैं भी वहां और तुमें शामिल हो जाओ। मा, आग को पता है मेरा फैसला क्या है, मुझे आशिरवाद दीजिए, अपना आशिरवाद दीजिए मा। आपको नॉमनेशन के लिए हत्यारों को जुरुवत पड़ेगी। तुम लोगों ने सुना नहीं, हत्यार यहीं रख दो। यहां पर साइन करिए। पैस्ट आप लग। अरे वाह, मैंने उससे पहले नॉमिनेशन के पेपर बर दी है, दिल को शांती मिली। यह कोई दोर थोड़ी हो रही है, कि जो पहले नॉमिनेशन भरेगा वो जीतेगा। वो भी यहां नॉमिनेशन पेपर बने के लिए आई रहा होगा। अरे वो नॉमिनेशन भरी नहीं पाएगा। यहां वो डिल चनदूबाम। अमारे आत्मी लोग उसका ढोल बजा देंगे। लुबत भईया। लुबत भईया। लुबत भईया। कर दो कर दो पुप जई जया कर दो, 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 कर लूए चुट समये लूए.. कर दो!! बाई गुछाँ साथ उत्स लोग coupon inh index अमें लटना बढ़ेगा लोगो कि जिए भान वाई प्र लोग alcohol हुआ है एक लै को लोगा बहाг BAR घॉार मुशतूर ठाम funky our गङ हुआ तक फृट है थाह Pit सकते ठाम सकते ठाम ऎक करेंए कि अधुछेज। इधुछेज। कुछेज। कि लंदिनी मुझे मां कि या वो पती खुद लड़ाई में खूद गया आपने उसे मजबूर किया अब जेलो चुपकर खर बाँ टुटन लड़ाऊN आक रापैएएएएएएएााओएएए आसे मजई खुझेगाँ खुपकर वेते हमीवी खब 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 अख! éral! के डाङब के आङब आई जब आङब आङब ओचक आज करो से से कि अ कि और स्टर। में आपने ग। कर दो! कर दो! कर दो! जो जो चरुआए कुन हो ठाइस का जघ अँडा जो बाइस आग के वा दो शाव अाल प्रेइट के लिए भी खांडा प्रेट ईपर हुआ है बेंक अट्राटे अब इंटी धुकाई के नमबर है आपने कल जा पहूं में तो अबे देख क्या रहे हो मारो उंसे वंशी सब रुक जाओ वंशी भविश्य बरबाद मत करो यह तुम्हारे लाइक काम नहीं भूपत मुझे मत मार मैं अपना नॉमिनेशन वाफस लेने रता हूं तुम मुझे मत मार प्लीज जो किसी को मारता है उसमें मरने का भी दम होना चाहिए क्या तेरे में हिम्मत है वेंका ट्रडी एक एमेले बनने के लिए हमारे गाओं में तु इतना खुन खराबा कर सकता है मंत्री बनने के लिए सब लोगों का दिल जीतना पड़ता है खुन नहीं बहाना पड़ता समझा तेरे और मेरे आद्मियों ने अपने स्वार्थ में कितने लोगों का खुन बहाया है मैंने सोचा था मेरे लोगों की जिंदगी मेरी बेहन की शादी से ज्यादा कीमती है इसलिए तलबार उठाई नामीनेशन फाइल करने में पांच मिनिट है दायर नामीनेशन के पेपर दो भुबे दिभाई भुबे दिभाई बुब áreas भुबर दिभाई भुबरे दिभाई भूबरे दिभाई जो भी हम जिन्दगी में बोते हैं वही काटना पड़ता है चलो हम दोनों मिलकर प्यार के बीच बोएं ये लो नफरत से बेहने वाले खून की ये आखरी बून्द होगी ये लो बिना इलेक्शन के तुझे एमेले बनाता हूं इतिहास में पहली बार इलेक्शन में तुम ऐसे अकेले अमेले होगे जो एक मत से जीता नहीं भाई इसे अमेले मत बनाओ मैं आप सब के प्यार का अभारी हूं ताना शाही तभी होगी जब उपोजिशन होगा अगर हम हाथ मिला लें तो ताना शाही मिट जाएगी मेरी बात मानकर आप इस वेंकर ट्रेडी को MLA बनाईए वेंकर ट्रेडी लोगों का भला चाहने वाला प्रतिनीदी बनेगा लेकिन लोगों की दौलत नहीं लूटेगा मैं इस आशा के साथ तुम्हें ये पद दे रहाओं कि तुम इनकी अच्छी सेवा करोगे अगर तुमने आशाई नहीं तोड़ी तो पांच साल क्या तुम पूरी जिंदगी भर के लिए इस गाउं के MLA रहोगे और अगर धोका दिया तो भाई भूपति भाई दूसरों का भला करो फिर सभी के सभी लोग तुम्हें भाई बुलाएंगे मैं भी वही चाहता हूँ फिर मैं भी तुम्हें भाई बुलाऊंगा याद रखना प्रेल करें प्रेह दूसरों को भाई भाई है रखना करते हिए भाई बुलाएंगे लाई प्रूसरों का रखना पीजा लाई प्राई प्रावे वह हमसे मैं हार गया हार गया मैं हार गया जट साब को दिया वादा तूट गया और तुम दोनों का प्यार नहीं दिला पाया ने आए तुम अपने पिता के साथ लोट जाओ और उनकी ही पसंद के लड़की से शादी कर लो तुम्हें जिन्दगी में किसी भी मुसीबत का सामना करना पड़े तो भूलना मत कि ये शुप्षित तक हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा बेटी नंदिनी माफ माफ करना मेरा प्यार हार के मुझे दुख नहीं है लेकिन मैं खुश हूँ क्योंकि आप नहीं हा रहे हूँ मेरी ये खुश नसीबी है कि मैं आपकी बेहन हूँ अभी तक मैंने फैसले गवाहों को सुनने के बात दिये हैं लेकिन आज पहली बार मैं अपना फैसला गवाह बन करके दूँगा जब आप पहली बार हमारे घर आये थे तो मैंने आप में एक तनाशा देखा था तनाशा मतलब जिसमें हंकार और घमंड हो लेकिन आपने लोगों की जान बचाई आपने मेरी बेटी की जान बचाई इस गाओं के लोगों के दिल सोने के हैं वो आपको बहुत मानते हैं मैंने कहा था कि एलेक्षन बीना हिंसा के जीत के दिखाईए लेकिन भविश में होने वाले एलेक्षन में भी जो हिंसा होगी उसको भी आपने एकदम फुल स्टॉप लगा दिया आपने ताना शाही हटाने के एक अच्छा हल लिकाला बेहन के बारे में सोचने के बजा है आपने सब के बारे में सोचा और हम सब को जीत लिया इसी को जीत कहते हैं और यही मैं चाता था मुझे गर्व है कि मैं आप से रिष्टा जोड़ रहा हूँ जितना गर्व आपको हो रहा है उतना ही मुझे भी हो रहा है इन दोनों की शादी कराने में अपने बुजूर्गों की बात मान कर शादी करने की इच्छा नहीं इनके इस प्रेम को जीत दिलाई है ये हमारी जीत तो है ही नहीं हमने प्यार पे भरोसा किया और आपने हम पे भरोसा किया असल में हमने प्यार तो आप से ही सीखा है हमने एक कदम बढ़ाया तो आपने हमारी तरफ दस कदम बढ़ाया और हमारी लव स्टोरी को लवली स्टोरी बना दिया शाबाश तुमने ये साबित कर दिया कि अगर हम सचे दिल से कुछ चाहे तो हमें जरूर मिलता है अब एक शुमूरत वाला दिन तैय करें